Hello everyone, NEET doubt thirteenth question. Plant reproduction में से ये मैं एक साथ दो क्वेश्चन ले रहा हूं यहाँ पे, दोनों क्वेश्चन एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, दोनों का कंसेप्ट सेम है, अलग अलग बार अलग अलग एग्जाम में पूछे गए हैं इसलिए दोनों साथ में ही ले रहा हूँ, बट कंसेप्ट सेम रहेगा। A I P M T two thousand six का क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये था कि अगर किसी प्लांट स्पीशी की aleurone layer के अंदर कितने क्रोमोसोम्स होंगे अगर उनके सिनर्जिड्स में एट क्रोमोसोम्स हैं। किसी प्लांट की स्पीशीज के जो सिनर्जिड सेल्स हैं उन सिनर्जिड सेल्स में एट क्रोमोसोम्स हैं अगर, तो उनके aleurone layer में कितने सेल कितने क्रोमोसोम्स होंगे, ये क्वेश्चन था A I P M T two thousand six का, और ये चार ऑप्शन थे। अब सॉल्व कैसे करना है वो कंसेप्ट सीखो आप, ठीक है। जो सबसे मेन यही है, ये क्वेश्चन आपको हो सकता है बार बार aleurone layer पे ही पूछे, लेकिन चेंज करेंगे, कभी सिनर्जिड्स के नंबर देंगे, कभी इसके नंबर देंगे, तो आपको मेन कंसेप्ट अगर सीख जाओगे तो आप किसी भी तरह के इस तरह के क्वेश्चन को अटेंड इजीली कर सकते हो। मैं पहले आपको aleurone layer के बारे में थोड़ा सा समझा देता हूँ, वो आपको समझ में आएगा तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगा। देखो, आपने ये स्ट्रक्चर देखा होगा सीड का, ठीक है। सीड के इस स्ट्रक्चर में इन्होंने ऊपर की तरफ दिखा रखा है एंडोस्पर्म, ठीक है। ये एक मोनोकॉट सीड है, this is a monocot seed. इस मोनोकॉट सीड में this portion is endosperm, ये पूरा एंडोस्पर्म है, ठीक है। और एंडोस्पर्म के नीचे वाला जो पोर्शन है वहां पे प्रेजेंट है आपका एम्ब्रियो, ये पूरा एम्ब्रियोनल पोर्शन है आपका। इसी के अंदर कोटाइलिडन भी प्रेजेंट है। यहाँ पर अगर हम देखें तो ये जो स्कुटलम शो कर रखा है ये इसका कोटाइलिडन है, ठीक है। बट हमें बात करनी है aleurone layer की। Now aleurone layer किसका पार्ट है, ये डायग्राम क्लियर है आपके सामने। Aleurone layer is a part of endosperm, in fact it is the wall of endosperm. जो एंडोस्पर्म है, एंडोस्पर्म के चारों तरफ एक प्रोटीनिशियस लेयर प्रेजेंट होती है। This layer, this protein layer, this proteinaceous layer is called as aleurone layer. अब एंडोस्पर्म कैसे बनता है, तो अपने को सबको मालूम है कि एंडोस्पर्म जब बनता है तो दो पोलर न्यूक्लियाई, दो पोलर न्यूक्लियाई, because दो पोलर न्यूक्लियाई न्यूक्लियाई है, दोनों हैप्लॉइड प्लस हैप्लॉइड यानी डिप्लॉइड हो गया, तो दो पोलर न्यूक्लियाई जो कि डिप्लॉइड है, ये जब फर्टिलाइज करते हैं किसके साथ में, एक मेल गैमेट के साथ में। Now male gamete कैसा होगा, हैप्लॉइड। तो polar nuclei diploid, male gamete haploid, जब इन दोनों में होता है फ्यूजन, इसे हम कहते हैं ट्रिपल फ्यूजन। जब इन दोनों में फ्यूजन होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, तो बनता है एक एंडोस्पर्म जो कि होता है ट्रिप्लॉइड।
क्या होता है? Triploid. Now aleurone layer किसका पार्ट है? aleurone layer endosperm का ही पार्ट है। तो aleurone layer हमेशा कैसी होगी? aleurone layer आपको हमेशा ध्यान रखना है, aleurone layer की भी प्लॉइडी उतनी ही होगी जितनी एंडोस्पर्म की होती है, यानी कि aleurone layer हमेशा होगी ट्रिप्लॉइड। अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन पे। कंसेप्ट क्या है? Aleurone layer is always triploid. Question ये है कि सिनर्जिड्स में एट क्रोमोसोम्स प्रेजेंट है। Now synergids की अगर हम बात करें तो we all know that synergids is haploid. Synergid एक हैप्लॉइड सेल है। अब इसमें अगर आठ क्रोमोसोम है, इसका मतलब n equals to कितना हुआ? एट। सिनर्जिड कैसा है? हैप्लॉइड। तो हैप्लॉइड में अगर आठ क्रोमोसोम प्रेजेंट है, यानी एक हैप्लॉइड सेट में आठ क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। aleurone layer कैसी होती है? aleurone layer होती है ट्रिप्लॉइड, यानी कि थ्री एन। एन की वैल्यू हो गई एट, हैप्लॉइड सेट में आठ क्रोमोसोम है और वो थ्री एन है यानी ट्रिप्लॉइड है, मतलब कि उसमें हो गए थ्री इंटू एट यानी ट्वेंटी फोर क्रोमोसोम्स। तो अपना आंसर होगा second option twenty four chromosomes. Same इसी तरह का क्वेश्चन है A I P M T two thousand eleven में भी पूछा गया था, थोड़ा सा फर्क था। उन्होंने कहा था कि aleurone सेल्स की प्लॉइडी क्या होगी, यानी क्रोमोसोम्स कितने होंगे उसमें, अगर उसके रूट टिप सेल में बयालीस क्रोमोसोम्स हैं। रूट के टिप में जो सेल है उसमें बयालीस क्रोमोसोम्स है और ये आपके सामने थे चार ऑप्शन। देखो रूट टिप सेल की बात करता हूं मैं, यानी रूट का जो टिप है उस टिप के ऊपर जो सेल्स प्रेजेंट है। अब we all know कि जो रूट का टिप है ये हमेशा डिप्लॉइड रहेगा, because ये मेन स्टेम स्पोरोफाइट का पार्ट है, तो ये हमेशा रहेगा डिप्लॉइड। डिप्लॉइड यानी कि टू एन, और टू एन कितना दे रखा है? Forty two, because forty two chromosomes question में मेंशन्ड है। टू एन दे रखा है फोर्टी टू, तो एन की वैल्यू कितनी होगी? एन की वैल्यू होगी forty two divided by two, that means twenty one. और पूछा है कि aleurone layer में कितने क्रोमोसोम्स होंगे, तो we all know aleurone layer is triploid, तो यहाँ पर एन की वैल्यू है ट्वेंटी वन, तो three into twenty one it comes out to be sixty three, यानी अपना आंसर होगा सेकंड ऑप्शन सिक्सटी थ्री क्रोमोसोम्स। तो बस इसी तरह के क्वेश्चन आएंगे, आपको प्लांट के किसी पार्ट के नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स दे रखे होंगे और आपसे पूछेंगे aleurone सेल्स की प्लॉइडी क्या होगी, उसमें कितने क्रोमोसोम्स होंगे। तो बहुत आसान है, आपको ट्रिप्लॉइड के अंदर कितने क्रोमोसोम्स होंगे वो वैल्यू आपको निकालनी है। बस that's it. Thank you very much for connecting with us. Stay connected for more such doubts.